नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Oppo A seventy seven twenty twenty two versus Infinix Note twelve Turbo का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो A seventy seven twenty twenty two में six point four four inch जबकि Note twelve Turbo में six point four eight inch की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो A seventy seven twenty twenty two में two point nine five inch जबकि Note twelve Turbo में three point zero two inch की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही zero point three one inch की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो A seventy seven twenty twenty two में एक सौ सत्तासी ग्राम्स जबकि Note twelve Turbo में एक सौ चौरासी पॉइंट पाँच ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो A seventy seven twenty twenty two में I P S L C D जबकि Note twelve Turbo में A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। Aspect ratio A seventy seven twenty twenty two में बीस दशमलव एक रेशियो नौ जबकि Note twelve Turbo में बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो A seventy seven twenty twenty two में six point five six inches जबकि Note twelve Turbo में सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस मिलती है। Display resolution A seventy seven twenty twenty two में seven hundred twenty by sixteen twelve और Note twelve Turbo में ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio A seventy seven twenty twenty two में चौरासी दशमलव छः दो प्रतिशत जबकि Note twelve Turbo में पचासी दशमलव सात नौ प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो A seventy seven twenty twenty two में दो सौ उनहत्तर पिक्सेल प्रति इंच जबकि Note twelve Turbo में तीन सौ तिरानवे पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो सतहत्तर दो हज़ार बाईस में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Note twelve Turbo की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो A seventy seven twenty twenty two में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Note twelve Turbo की बात करें तो उसमें सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो A seventy seven twenty twenty two में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Note twelve Turbo में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो A seventy seven twenty twenty two में पावर जी ई आठ तीन दो शून्य जबकि Note twelve Turbo में Mali G fifty seven M C two मिलता है। चिपसेट की बात करें तो A seventy seven twenty twenty two में MediaTek Helio G thirty five और Note twelve Turbo में MediaTek Helio G ninety six मिलता है। बात करें रैम की तो A seventy seven twenty twenty two में चार गीगाबाइट जबकि Note twelve Turbo में आठ गीगाबाइट रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो A seventy seven twenty twenty two में चौंसठ गीगाबाइट जबकि Note twelve Turbo में एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो A seventy seven twenty twenty two में अप टू वन टेराबाइट जबकि Note twelve Turbo में up to five hundred twelve gigabytes है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we twelve देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो A seventy seven twenty twenty two में दो कलर्स जबकि Note twelve Turbo में तीन कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो A seventy seven twenty twenty two four gigabytes RAM चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। और बात करें Note twelve Turbo की तो वो आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Oppo A seventy seven twenty twenty two में छः फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Infinix Note twelve Turbo की तो उसमें छः फ़ायदे और आठ नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Note twelve Turbo आगे है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Note twelve Turbo आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme nine Pro Plus five G है, दूसरा Samsung Galaxy A thirty three five G है, तीसरा Nokia G twenty one है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy A four है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।